लास्ट क्लास में हम लोगों ने देखा था कि exercise 2.2 का जो first question था उसको हम लोगों ने solve किया था और वेरिफाई भी किया था कि जो हमारा calculation है वो बिलकुल सही है आज की क्लास में हम लोग question no.2 के बारे हम पढ़ने वाले हैं तो देखो न question no.2 आपका क्या है question no.2 है 4s square 4s square minus 4s plus 1 ही आपका question है तो यहाँ पर आपको पता है कि जो px का value होता है उसको आप कैसे लिखते हैं ax square plus bx plus c यही लिखते हैं यहाँ से value put कर दो as a w समझने के लिए ax square plus bx plus c अब देखो a के सामने 4 है b के सामने भी 4 है और c के सामने 1 है तो यहाँ पर a का value क्या हो जागा 4 b का value क्या हो जागा minus 4 और c का value क्या हो जागा 1 ठेक है अब इसका जोरत नहीं इसको मिटा दो इसका सुन्यक निकालना है इसका 0 find करना है आपको तो क्या मानना पड़ेगा आप ऐसे भी मान सकते हो कि px equal to क्योंकि यह polynomial है तो px मान लेते हैं px equal to 4s square minus 4s plus 1 यह कि फिर आपको इसको 0 करना ही पड़ेगा इसलिए पहले ही मान लो कि let this equal to 0 now अब इसको break करना है आपको तो break करो फिर कैसे करोगे 4s square minus 2s minus 2s plus 1 equal to 0 देखो हमने क्या बलो था कि इसका और इसका multiplication इसके और इसके multiplication के बराबर आना चाहिए 2 to the 4 4s square आ गया चलो ठीक है this implies 4 यहाँ पर देखो 2s यहाँ पी भी है 2s यहाँ पी भी है क्या करो 2s common लेलो तो 2s इसमें से निकालोगे तो क्या बच गया 2s देखो ना टू टू जा 4s को एस से multiply करोगे तो s square तो 2 टू जा 4s square minus 1 इसमें सो 2s निकाले लिए तो 1 ही न बचेगा चलो minus अब यहाँ पर देखो 1 common लेलो तो यहाँ से 1 निकाले तो 2s बच गया plus यहाँ से 1 निकाले तो 2s बच गया लेकिन यहाँ से minus निकाले हो तो यहाँ पर minus हो जाएगा और चूँँखे minus को minus के साथ multiply करोगे तो plus होगा क्या क्योँखे minus into minus equal to plus होता है यह आपको पता है चलो आगे बड़े हम next देखो आप दोनों में 2s minus 1 2s minus 1 common है तो क्या करोगे आप 2s minus 1 common लेलो यहाँ से 2s minus 1 आपने common लिया तो क्या बचा 2s और यहाँ से 2s minus 1 common लिया तो यहाँ क्या बचा minus 1 this implies अब देखो आप 2s यह तो आपका 0 है सबका सबका 0 है अब देखो आप यह 2s minus 1 भी 0 के बराबर है और यह 2s minus 1 भी 0 के बराबर है this implies s का value जो होगा direct मतली को 2s यह minus 1 equal के h side आएगा तो plus 1 हो जाएगा this implies s equal to क्या हो जाएगा यह 2 equal के इधर आएगा तो नीचे fraction में आजाएगा तो s equal to 2 and s equal to 2 देखो तो s का value 1 by 2 s का value 1 by 2 मतलब सुन्यांक क्या हो गया 0 क्या हो गया s equal to 1 by 2 अब verify करके देखते हैं कि सही आता है कि नहीं आता है now let's see the verification as we know क्योंकि हम लोग को पता है कि alpha plus beta equal to क्या होता है minus b by a alpha बता हो आपका क्या है 1 by 2 plus beta आपका क्या है 1 by 2 equal to minus b का value देखो तो आपका क्या है 4 है तो minus 4 ठीक है by a का value आपका क्या है देखो तो a का value 4 है this implies आधा और आधा को जोड़ोगे तो कितना हो जागा full मतलब 1 नहीं समाज में आया चलो LCM बेलते हैं 2 2 का LCM लोगे तो 2 होगा 2 से 2 कट गया 1 plus 1 equal to देखो 4 4 कट गया minus minus plus होगे तो 1 this implies 1 और 1 2 divided by 2 equal to 1 this implies 1 equal to 1 पहला तो verified हो गया हो गया अब आते है multiplication वाले में alpha into beta equal to value क्या होता है c भाई यह पता है अब देखो alpha का value 1 by 2 into beta का value भी 1 by 2 equal to c देखो कहां है c1 है by यह क्या है 4 है अब यह कहां से लाए देखो ना यहां पे सुन्यक जो है alpha जो है alpha जो है 1 by 2 है और beta जो है 1 by 2 है ठीक है अब देखो आप 1 by 2 को 1 by 2 के साथ multiply करोगे 1 by 4 हो जागा 1 1 जा 1 2 2 जा 4 equal to 1 by 4 यह भी verified हो गया बहुत easy है चलिए तो आपका question number 2 भी खतम हो चुका है मिलते हैं लोग next class में next question के साथ children thank you question हो तो question पूछना मत भूलिएगा आप comment box में अपना question type करिए चलो मिलते हैं next class में आप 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 झाल